नमस्कार, स्वागत है आपका महाराष्ट्र फाइल्स में। मैं हूं आपके साथ सोनाली। आज बात करेंगे पवार और Uddhav Thackeray के डर की। शिरडी में चल रहे NCP के Chintan Shivar में sharad pawar का डर दिखाई पड़ा। पवार ने अपने विधायकों को नसीहत दी है जो NCP में टूट का संकेत दे रहा है। वहीं Uddhav Thackeray Rahul Gandhi की Bharat jodo yatra में शामिल नहीं होने जा रहे हैं, क्योंकि उन्हें भी इस बात का डर लग रहा है कि कहीं कांग्रेस की यात्रा उनके सियासी भविष्य को खत्म ना कर दे। तो आज इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
राजीव जी, पवार ने Chintan Shivar में क्या संकेत दिए?
देखिए, सबसे बड़ी बात तो यह है कि sharad pawar Chintan Shivar में पहुंचे कैसे। sharad pawar इन दिनों बीमार चल रहे थे, हॉस्पिटलाइज थे, एक सप्ताह हो गया लगभग वो हॉस्पिटल में ही थे और हॉस्पिटल से निकलने के बाद सीधे वो शिरडी गए Chintan Shivar के बैठक में भाग लेने के लिए।
जी।
वो बोल भी नहीं पा रहे थे। दिलीप वलसे पाटिल उनका भाषण पढ़े, वो कुछ एक आध डेढ़ मिनट बोले होंगे। इसका मतलब है कि वो अपने स्वास्थ्य जो उनका साथ नहीं दे रहा है अभी, उसके बावजूद वो Chintan Shivar में गए और वैसे समय में गए जबकि लगातार ये बात चल रही है महाराष्ट्र के अंदर कि NCP के भीतर गुटबाजी है और NCP के कुछ विधायक नेता जो हैं वो पार्टी छोड़ने के लिए तैयार बैठे हैं। जैसे कि यहाँ तक कि दावा किया जा रहा है कि 12 विधायकों ने तो लगभग पार्टी छोड़ दी है।
जी।
वो पार्टी छोड़ चुके हैं, वो बैठकों में नहीं जा रहे हैं और लगभग NCP के बड़े शीर्ष नेतृत्व जो है वो जानता है कि ये विधायक अब साथ में नहीं रहेंगे, लेकिन वो ऑफिशियली ऐलान नहीं कर रहे हैं और NCP उन लोगों को बाहर निकाल नहीं सकती है।
जी। जी। जी।
निकाल देगी तो फिर ऐसे समय में उनकी सदस्यता बरकरार रहेगी।
जी।
तो ये जो चर्चाएं चल रही है, इस बीच इतने बीमार होने के बावजूद वो सीधे मुंबई से शिरडी जाते हैं।
जी।
अस्पताल से निकलने के बाद वहां जाकर बातें क्या करते हैं, विचारधारा की, कि हमारी पार्टी विचारधारा के स्तर पर जुड़ी हुई है, हम एक विचारधारा को लेकर चलते हैं, इसलिए हमारी पार्टी के नेताओं को ये समझना चाहिए कि वो किसी लोभ के शिकार ना हों।
जी।
ये बातें कौन कर रहा है? ये sharad pawar कह रहे हैं, जो कि हिंदुस्तान के सबसे भ्रष्ट और लोभी नेताओं में से एक हैं, जिनके ऊपर इतने भ्रष्टाचार के आरोप हैं कि अगर साबित हो जाए तो ये जेल से बाहर न निकल पाए।
जी। जी।
लेकिन अब दुर्भाग्य है हिंदुस्तान के और संविधान के कानून के उन जो टुकड़ों के जिसके कारण कानून का दुरुपयोग किया जाता रहा है। आर्थिक अपराध को लेकर ऐसे लुंज पुंज नियम कानून बने हैं हिंदुस्तान में, जिसके कारण आर्थिक अपराधियों को दंड मिलते मिलते, पनिशमेंट मिलते मिलते सालों लग जाता है और इसी का फायदा ऐसे भ्रष्ट नेता उठाते रहते हैं जिनके खिलाफ अगर सीबीआई, ईडी इन लोगों के चार्जशीट को देखेंगे तो एक सामान्य बुद्धि का इंसान भी ये समझ जाता है कि इसने करोड़ों रुपया की हेराफेरी की। जो व्यक्ति सालों से राजनीति कर रहा है वो व्यक्ति इतना बड़ा बिजनेसमैन बन गया। जो बिजनेस कर रहा है उसकी बात तो मानते हैं कि जो बिजनेसमैन है, जो बिजनेस कर रहा है, दिन रात उसी में लगा हुआ है, वो एक करोड़ दो करोड़ का बिजनेस करते हुए पचास करोड़ सौ करोड़ बना सकता है। लेकिन वो व्यक्ति जो पहले से ही राजनीति कर रहा है, मंत्री रहा है, मुख्यमंत्री रहा है, उसके इनकम में हजारों गुना ज्यादा इजाफा, सैकड़ों करोड़ की संपत्ति, ये तो पुश्त दर पुश्त कमाने पर भी इतनी संपत्ति नहीं होगी जैसे कि संपत्ति दिखाया जाता है। तो ये तो प्रथम दृष्टया लोगों को ये समझना चाहिए। हालांकि ऐसा नहीं है कि इन लोगों को सजाएं नहीं मिलती है, सजाएं मिलती है, कानून से सजाएं नहीं मिलती है तो दूसरे तरफ सजा जो मिलती है जनता के दरबार में मिलती है। आज भ्रष्टाचार के आरोपों में घिरी कांग्रेस पार्टी सड़क पर चल रही है, सड़क पर उतर गए हैं Rahul Gandhi, उनके पास कुछ नहीं बचा है, अपनी भी सीट हार रहे हैं। Sharad Pawar को सत्ता से बेदखल कर दिया गया है। अब वो लगता नहीं है कि NCP अब उभर के आ पाएगी, बहुत समय लगेगा। तो जितने भ्रष्ट नेता हैं उनको जनता तो जवाब देती है और उससे भी ज़्यादा हार्ड तरीके से जवाब देना चाहिए। तो बेसिकली Sharad Pawar बात कर रहे थे लोभ की, कि यहाँ तो भाई लोभ में किसी का मत फंसना। इसका मतलब है कि उनको इनपुट मिला हुआ है, उनको जानकारी मिली है कि उनके पार्टी के कुछ नेता कहीं ना कहीं गड़बड़ करने के चक्कर में हैं, यानी पार्टी छोड़ने की तैयारी में लगे हुए हैं। इसलिए ये साधुओं जैसे प्रवचन दे रहे हैं, लोभ में मत फंसना, भ्रष्टाचार और दूसरे के बहकावे में नहीं फंसना चाहिए। ये जो प्रवचन देना शुरू किया जाता है ना राजनीति में, तो इसका मतलब होता है कि कहीं ना कहीं दाल में काला है और कुछ लोग नाराज चल रहे हैं, जिसको नैतिक स्तर पर उसके ऊपर मोरल प्रेशर डाला जा रहा है कि आप छोड़ के ना जाओ। तो Sharad Pawar जिस कंडीशन में चिंतन शिविर में पहुंचे और जो बातें कही है, उससे तो यही लगता है कि NCP अब टूट सकती है, कभी भी टूट सकती है। और इसलिए Sharad Pawar की चिंता ये चिंतन शिविर में भी दिखाई पड़ी। NCP के चिंतन शिविर सिर्फ इसी बात के लिए था, ये कोई स्ट्रेटजी स्ट्रेटजी बनाने वाले नहीं है और न ये रणनीति बनाते हैं चिंतन शिविरों में बैठ के। वहां पर तो सिर्फ एक दूसरे के साथ बातचीत होती है, गुटबाजी होती है और फिर उन लोगों को जो नाराज चल रहे हैं उसको समझाने की कोशिश होती है। ये महाराष्ट्र के लिए जनता के लिए तो रणनीति नहीं बना सकते, थोड़ी बहुत रणनीति अपनी जीत हार के लिए होती है कि किस तरह से लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाए।
राजीव जी, Uddhav Thackeray क्यों Bharat jodo yatra में शामिल नहीं हो रहे हैं?
देखिए, Uddhav Thackeray के साथ भी वही डर है, क्योंकि जिस तरीके से NCP डरी हुई है उसी तरीके से Uddhav Thackeray भी डरे हुए हैं।
जी।
sharad pawar का डर पार्टी टूटने का है, तो Uddhav Thackeray का डर है जनता के विद्रोह का, उनके खिलाफ जो विद्रोह चल रहा है।
जी।
क्योंकि Uddhav Thackeray अभी कुछ समय से इतने मुश्किलों के दौर से गुजर रहे हैं कि उनको समझ नहीं आ रहा है कि हम किस करवट जाएं। अभी जो वर्तमान में उनके नेता हैं, जो उनके साथ बैठे हुए हैं, वो भी इस बात को मानते हैं कि Uddhav Thackeray को कांग्रेस और NCP का साथ छोड़ देना चाहिए।
जी।
लेकिन अब वो ऐसे जकड़े हुए हैं, जाल में फंसे हुए हैं कि वो छोड़ कर भी कहाँ जाएं, क्योंकि अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ ऐसा दरवाज़ा खुला हुआ नहीं है कि जाएं और सामान्य तरीके से एंट्री कर लें, उसके लिए भी मेहनत करनी होगी अब।
जी।
लेकिन अब इन्होंने शुरुआती दौर में बिल्कुल जो एक्साइटमेंट होता है, उस एक्साइटमेंट में आकर कांग्रेस का निमंत्रण स्वीकार कर लिया कि हम लोग भाई Bharat jodo yatra में sharad pawar भी जाएंगे, Uddhav Thackeray भी जाएंगे। लेकिन जब चर्चा शुरू हुई तो इनको लगने लगा कि भाई Rahul Gandhi हर जगह बात क्या कर रहे हैं। Rahul Gandhi केरल से चलते हुए, केरल हो, तमिलनाडु हो, आंध्र प्रदेश हो, तेलंगाना हो, हर जगह पर बातें क्या कर रहे हैं, एक ही बात, सबके अधिकार।
जी।
बात कर रहे हैं अल्पसंख्यकों की, बात कर रहे हैं कि हिंदुस्तान में जो चल रहा है अभी वो अल्पसंख्यकों को दबाने वाली सरकारें चल रही है, सबको अधिकार मिलना चाहिए, यानी कि किसी के अधिकारों को छीना जा रहा है।
जी।
कांग्रेस के ये अधिकार बचाओ अभियान जो चलता है ना, वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के लिए चलता है, क्योंकि कांग्रेस के दिमाग में मुसलमान ऐसे घर कर गया है कि उससे कांग्रेस बाहर आ ही नहीं सकती। और अब Uddhav Thackeray भी उसी पदयात्रा का अगर हिस्सा बनते हैं तो Rahul Gandhi के हाँ में हाँ मिलाना पड़ेगा, बताना पड़ेगा कि भाई महाराष्ट्र में अब औरंगजेब की कब्र को और सजाओ, जो Shiv sena उसको हटाने की बात करती है, वो कहेंगे कि औरंगाबाद का नाम संभाजी नगर नहीं होना चाहिए, औरंगाबाद तो होना ही चाहिए, हम नाम बदलें क्यों?
जी।
जिसके Uddhav Thackeray जो है बार बार ये कहते हैं कि ये बदलना चाहिए। Shivsena के जो फाउंडर थे Balasaheb Thackeray, वो भी यही मानते थे। तो ये उन विचारधारा के साथ उनको चलना पड़ेगा।
जी।
तो इसलिए वो कांग्रेस के साथ भी और कांग्रेस के खिलाफ भी इस तरीके से स्ट्रेटजी बना रहे हैं डरे हुए टाइप के, जिसमें वो अपने बेटे Aditya Thackeray को भेज सकते हैं, बीच में चले जाएंगे Aditya Thackeray, यात्रा के कहीं जुड़ जाएंगे उनके साथ, क्योंकि Aditya Thackeray अभी राजनीति में बच्चे हैं।
जी। जी।
उनको इतना सीरियसली नहीं लिया जा सकता। तो इसीलिए Uddhav Thackeray सोचे कि खुद अगर जाते हैं तो हमारी पार्टी में एक और बड़ी बगावत हो जाएगी कि भाई आप कांग्रेस को मजबूत करना चाह रहे हो या हमारे गुट जो Shivsena का Uddhav Thackeray गुट है उसको मजबूत करना चाह रहे हो। sharad pawar के साथ तो कोई समस्या नहीं है।
जी।
sharad pawar अपनी बेटी सुप्रिया सुले या फिर Ajit Pawar के साथ भी पहुंच जा सकते हैं, Rahul Gandhi के साथ। वो पुराने कांग्रेसी रहे हैं, उनकी विचारधारा कांग्रेस की ही विचारधारा है, उनसे अलग हुए थे वो सिर्फ अपनी महत्वाकांक्षा को लेकर, क्योंकि इनको अध्यक्ष नहीं बनने दिया गया था कांग्रेस का। जब इन्होंने अध्यक्ष का चुनाव लड़ा तो ये नेहरू खानदान जो है उनके खिलाफ सीताराम केसरी को जिताने में अहम भूमिका निभाया। sharad pawar बिल्कुल खिसियानी बिल्ली की तरह बन गए। उनको लगा कि अब कांग्रेस में इज्जत मिलने वाली नहीं है, हमने सोनिया गांधी के प्रत्याशी के खिलाफ चुनाव लड़ा है, तो वो फिर अपनी पार्टी बना लिए। लेकिन अगले साल ही इनको लगने लगा कि कांग्रेस के साथ गठबंधन किए बिना हम कुछ कर नहीं सकते, तो इसलिए गठबंधन में सरकार चलाते रहे। सरकार चलेगी तो करप्शन होगा। तो Uddhav Thackeray उस विचारधारा के साथ नहीं है जो कांग्रेसी विचारधारा है। Uddhav Thackeray की विचारधारा अलग है, पार्टी की विचारधारा अलग है, लेकिन कुछ समझौता इन्होंने बीच में किया था।
जी।
और अब जब Shivsena के बीच बंटवारा हो गया है तो इनको ज्यादा साबित करना पड़ेगा।
जी।
ये कोशिश कर रहे हैं कि हम हिंदुत्व के साथ खड़े हैं, हिंदुत्व के विचारधारा के साथ हैं, लेकिन दबाव तो यही रहता है कि जिसके ऊपर आरोप लगा उसे साबित करना पड़ता है कि यह आरोप गलत है।
जी।
अब उनके ऊपर आरोप है विचारधारा से को बदलने का, तो उन्हें ज़्यादा साबित करना पड़ेगा कि हम इसी विचारधारा पे चल रहे हैं। तो इस डर से वो ड्यूबियस स्थिति में है। उनको लग रहा है कि अगर उनके यात्रा में शामिल होते हैं तो फिर से Shivsena का जो उनका गुट है वो और कमज़ोर हो जाएगा। तो इसलिए दोनों डरे हुए हैं, एक तरफ sharad pawar, दूसरे तरफ Uddhav Thackeray.
बहुत बहुत धन्यवाद राजीव जी बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
जी हाँ, तो sharad pawar ने जिस तरीके से अपने विधायकों को लोभ में नहीं फंसने की बात कही है, उससे लगता है कि NCP में विस्फोट होने वाला है। तो दूसरी ओर Uddhav Thackeray को लग रहा है कि अगर राहुल की यात्रा में शामिल होते हैं तो उनकी पार्टी का आधार कमजोर हो जाएगा, चुनाव में इसका खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। इसी कारण उन्होंने कांग्रेस को खुश करने के लिए Aditya Thackeray को आगे बढ़ा दिया है। महाराष्ट्र फाइल्स में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।